Hello everyone, welcome back to my channel Instant Learning. तो आज हम करेंगे chapter number one class tenth chemical reactions and equations के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स और अदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मिलाकर बनाए हैं। इसमें मैं आपको क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को एक्सप्लेन करूँगी और बताऊँगी कि अगर आपको किस टाइप का क्वेश्चन है तो आपको उसको कैसे अटेम्प्ट करना है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये 2020 के क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है। इस टाइप के क्वेश्चन और इस टाइप इस टाइप के कॉन्सेप्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं एग्जाम में। तो ऐस, ऐसे नए क्वेश्चन इंट्रोड्यूस हुए हैं। इसमें आपको क्या करना होता है, दो आपको स्टेटमेंट्स गिवन होती हैं, एक असर्शन और एक रीज़न। दो स्टेटमेंट गिवन होती हैं और इसमें आपको उन्होंने क्वेश्चन में ये कहा गया होता है, हमारे पास चार ऑप्शंस होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास होता है कि ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं बिल्कुल, और जो सेकंड स्टेटमेंट है रीज़न, वो रीज़न जो है वो ए स्टेटमेंट का ही रीज़न है। तो हमारे पास पहली ऑप्शन क्या है कि दोनों स्टेटमेंट सही हैं और जो स्टेटमेंट टू है वो इसी का ही रीज़न है। अब हम अब हमारे पास है सेकंड ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन में क्या होता है कि जो दोनों स्टेटमेंट है तो सही, पर जो रीज़न है, जो सेकंड स्टेटमेंट है रीज़न वाली, वो इसका रीज़न नहीं है, पर वो स्टेटमेंट तो सही ही है। ठीक है, तो हमारे पास थर्ड जो हमारे पास ऑप्शन है वो ये है कि ए स्टेटमेंट सही है पर बी स्टेटमेंट गलत है, मतलब आर स्टेटमेंट जो है गलत है। और हमारे पास जो फोर्थ ऑप्शन होता है वो ये होता है कि आर सही है पर ए स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, तो इन चारों ऑप्शन में से हमने एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है स्टेटमेंट को अच्छे से समझ कर। तो आइए शुरू करते हैं कैसे हम स्टेटमेंट को समझेंगे। ये 2020 में आया गया क्वेश्चन है। Following is a balanced chemical equation. जो स्टेटमेंट है, इक्वेशन है, ये बैलेंस्ड की गई है, बिल्कुल सही उन्होंने लिखा है ऊपर। For the action of steam iron, iron को हमने स्टीम से रिएक्ट करवाया तो हमारे पास क्या आया, हाइड्रोजन और F E three O four. ठीक है, ये बिल्कुल सही इक्वेशन है, बैलेंस भी की गई है, सही की गई है। ठीक है, मतलब ए स्टेटमेंट तो हमारी बिल्कुल करेक्ट है। अब हम पढ़ते हैं रीजन के बारे में। रीजन है the law of conservation of mass holds good for a chemical equation. इस इक्वेशन के लिए हमारा जो law of conservation of mass है, law of conservation of mass हमें क्या कहता है कि बिफोर रिएक्शन और आफ्टर रिएक्शन जो हमारा मास है कंपाउंड्स का, या जो भी हमारे रिएक्टेंट्स हैं, रिएक्टेंट का मास और प्रोडक्ट का जो मास है वो दोनों इक्वल होने चाहिए। Means before reaction Mass is equal to after reaction mass. ये हमारा law of conservation of mass यही हमें कहता है। अब हमने देखना कि law of conservation of mass क्या ये स्टेटमेंट ये ये वाली इक्वेशन फॉलो करती है। तो हमने देखा कि ये पूरी इक्वेशन बैलेंस्ड है, मतलब जितने हमारे पास एटम्स या मॉलिक्यूल्स इस साइड पे हैं उतने ही हमारे पास इस साइड पे हैं। अगर हाइड्रोजन इधर हमारे पास एट है तो इधर भी एट ही है। अगर आयरन थ्री है तो प्रोडक्ट साइड पे भी थ्री ही आयरन है। अगर हमारे पास ऑक्सीजन यहाँ पर फोर है तो यहाँ पर भी फोर है, मतलब बिफोर और आफ्टर प्रोडक्ट्स दोनों का जो हमारे पास मास है वो इक्वल है। That means जो आर इक्वेशन है वो इसी का ही रीजन है और आर स्टेटमेंट भी सही है, ए स्टेटमेंट भी सही है और आर स्टेटमेंट इसका रीजन ही है। तो हमारे पास जो ऑप्शन है कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Both A and R are true and R is a correct explanation और correct reason of the assertion A. Okay, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, lead nitrate solution is added to a test tube containing potassium iodide solution. इस पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि आप केमिस्ट्री में जो भी हमारे एक्टिविटीज़ गिवन होती हैं एनसीईआरटी बुक में, उन एक्टिविटीज़ को आप अच्छे से पढ़ें और उनकी ऑब्जर्वेशंस को नोट करें। एक्टिविटीज़ के बेस पर केमिस्ट्री में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएँगे। तो ये तो ये वाला जो हमारा ये भी एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है, फर्स्ट चैप्टर में गिवन है। Lead nitrate solution is added to a test tube. एक लेड नाइट्रेट का सोल्यूशन हमने बनाया, उसको हमने टेस्ट ट्यूब में ऐड किया। उस टेस्ट ट्यूब में पहले से हमारे पास पोटाशियम आयोडाइड का सोल्यूशन था। लेड नाइट्रेट को हमने पोटाशियम आयोडाइड के साथ मिक्स किया है। अब हमने क्या लिखना है कि write the name and the colour of the compound precipitated. तो हमारे पास पहले हमने इक्वेशन लिखनी होती है। इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमारी जो इक्वेशन बनेगी वो ये बनेगी, lead nitrate plus potassium iodide. Lead nitrate plus potassium iodide हमें क्या देता है? Lead iodide plus potassium nitrate. इस इक्वेशन को हमने ज़रूर बैलेंस करना है, ठीक है। तो ये हमारे पास इक्वेशन बनी, इसमें हमारा जो प्रेसिपिटेट है वो ये हमारा होगा लेड आयोडाइड। इसका हमने नेम लिखना है और कलर भी लिखना है। तो इसका नेम है लेड आयोडाइड PbI2 और इसका कलर होगा येलो। ये अगर आप अपनी लेबोरेटरी में, स्कूल में एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो आपको इसके बारे में अच्छे से याद रहेंगी, याद रहेंगी चीज़ें। या फिर अगर आप अपनी एनसीईआरटी बुक को भी अच्छे से पढ़ते हैं, उसकी एक्टिविटीज़ को सॉल्व करते हैं, उसकी ऑब्जर्वेशन को नोट करते हैं, तो आपको ये सारा जो मटेरियल है वो आपको वहीं से मिल जाता है।
इसलिए मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि आप एनसीईआरटी की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो ज़रूर ही अच्छे से परफॉर्म करें या उनको अच्छे से रीड करें, स्टडी करें। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या था, राइट द नेम जो हमारे पास प्रेसिपिटेट बनेगा, मतलब जो नीचे रह जाता है, एक हम टेस्ट ट्यूब में अगर हम कुछ परफॉर्म करते हैं रिएक्शन तो नीचे कई बार कुछ बच जाता है रेजिड्यू की तरह, नीचे सेटल डाउन हो जाता है, उसको हम प्रेसिपिटेट कहते हैं। तो इस रिएक्शन में जो प्रेसिपिटेट होगा वो हमारे पास लेड आयोडाइड होगा और उसका कलर क्या होगा, येलो। सेकेंड क्वेश्चन है कि बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी है, वो हमने पहले ही लिख ली है। ये हमारी जो है बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, अगर उन्होंने बैलेंस कहा नहीं भी हो पर फिर भी आपको बैलेंस करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो सी, अगर आपको बैलेंसिंग नहीं आती तो मेरी आप एक प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, मैंने अपने चैनल पर अपलोड की गई है, की गई है बैलेंस केमिकल इक्वेशन हम कैसे बनाते हैं अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन से। तो हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है name the type of this reaction, ये रिएक्शन किस टाइप की है। तो ये रिएक्शन है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसमें डबल डिस्प्लेसमेंट हो रही है। जो लेड है हमारा आयोडाइड के साथ चला गया है और जो हमारा पोटेशियम है वो हमारा नाइट्रेट के साथ चला गया है, तो दो चीज़ें हमारी डिस्प्लेस हुई हैं। या फिर इस रिएक्शन को आप प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें एक प्रेसिपिटेट भी हमारा बनता है। तो आप दोनों ही आंसर्स को लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पर एक लिखा हुआ है पर आप दोनों ही आंसर लिख सकते हैं, double displacement reaction and precipitation reaction. तो हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है वो है what happens when food materials containing fats and oils are left for a long time. जो ये वाला हमारा टॉपिक होता है कोरोजन और रेंसिडिटी का, ये रेंसिडिटी से क्वेश्चन है, इस टॉपिक से भी मोस्टली क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाता है। What happens when food material containing fats and oils are left for a long time. किसी भी सब्सटेंस को, फूड को अगर हम बहुत टाइम के लिए, जिसमें फैट्स वगैरह हैं, जो ऑयली चीज़ें हैं, उनको अगर हम बहुत टाइम के लिए ऐसे खुला छोड़ दें तो उनका क्या होगा। List two observable changes and suggest three ways by which this phenomena can be prevented. Changes बताएं कि हमें क्या ऑब्जर्व होगा अगर हम किसी भी फैट कंटेनिंग फूड को ऐसे काफ़ी टाइम के लिए रख दें, उनमें क्या चेंजेस आएंगे और ये चेंजेस को हम कैसे हटा सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं, मतलब बचाया जा सकते हैं उनको। तो जो हमारा फूड है वो कौन सी प्रोसेस के अंदर चला गया है, रेंसिड रेंसिडिटी प्रोसेस के अंदर चला गया है, जिसमें उसका जो हमारा स्मेल है वो ख़राब हो जाती है, चेंज भी उसका हो जाता है, टेस्ट भी चेंज हो जाता है। जो हमारा उसके साथ ही क्वेश्चन था कि हम रेंसिडिटी प्रोसेस को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, उसके मेथड्स हैं storing food in air tight containers to slow the process of rancidification. हम अपने फूड को एयर टाइट कंटेनर में बंद कर सकते हैं जिसके जैसे वो ऑक्सीजन के कॉन्टैक्ट से कम आ सक, ऑक्सीजन के साथ उसका कॉन्टैक्ट कम हो सके। तो सेकंड क्वेश्चन है हमारा रेफ्रिजरेटिंग फूड। रेफ्रिजरेटिंग फूड भी रेंसिडिटी प्रोसेस को कम करता है, हम उसको रेफ्रिजरेटर में, फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं।
अभी जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है अगेन एक्टिविटी से है, 2019 में पूछा गया है। 2 gram of ferrous sulphate crystals are heated. हमने फेरस सल्फेट क्रिस्टल को हीट किया है ड्राई बॉइलिंग ट्यूब में। हमने अप, अपनी ऑब्जर्वेशंस लिखनी है। Name the type of chemical reaction, किस टाइप की रिएक्शन होगी ये, और बैलेंस केमिकल इक्वेशन हमने लिखनी है उसके लिए, और प्रोडक्ट भी हमने देखनी कौन कौन से फॉर्म हुई। तो सबसे पहले जी इन्होंने थर्ड नंबर पर जो क्वेश्चन दिया है वो हमने, हमें सबसे पहले अटैम्प्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि उसको अटैम्प्ट करने से हमें बाकी दो क्वेश्चंस के आंसर ईजिली मिल जाते हैं। तो पहले मैं बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिख लेती हूँ, जो हमारी है आयरन सल्फेट या, या फिर फेरस सल्फेट। उसको हमने हीट किया तो हमारे पास क्या क्या आया, ferric oxide, sulphur dioxide and sulphur trioxide. Okay, तो हमारा क्वेश्चन है लिस्ट एनी टू ऑब्जर्वेशन। हमने क्या क्या ऑब्जर्व किया, हमने क्या कि जो कलर है वो चेंज हो गया है ग्रीन टू वाइट। इसका ग्रीन कलर था और उसका जब हमने इसको हीट किया तो हमारा वाइट कलर में ये चेंज हो गया है। और क्या क्या फॉर्म हुआ है, और इसमें हमारे पास क्या क्या फॉर्म हुआ है, रेडिश ब्राउन, ये जो फेरिक ऑक्साइड है रेडिश ब्राउन कलर का हमारे पास फॉर्म हुआ है। ये कौन सी टाइप की रिएक्शन हमारी डीकम्पोजिशन रिएक्शन है। एक जो हमारे पास कंपाउंड था वो काफ़ी सारे कंपाउंड्स में ब्रेकडाउन हो गया है। और सेकंड इसमें क्वेश्चन में हम ऑब्जर्वेशन वाले क्वेश्चन में ये भी लिख सकते हैं कि हमारे पास दो गैसेस भी फॉर्म हुई हैं, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड। और इसमें हमने उन्होंने थर्ड क्वेश्चन कहा है कि बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखिए, तो वो भी हम लिख सकते हैं, उसके प्रोडक्ट्स के नाम भी लिख सकते हैं। जो प्रोडक्ट है हमारे वो फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड हो गया है हमारा। अब हमारे पास जो फोर्थ क्वेश्चन है वो है, ये हमारा जो एक्टिविटी 1.5 से था ऊपर वाला क्वेश्चन थर्ड, जो एनसीईआरटी में एक्टिविटी हमारी 1.5 एक्टिविटी है उससे था ये क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में। अब हमारे पास है you might have noted that copper powder is heated in china dish, the reddish brown surface of copper powder become coated with a black substance, why has this black substance form. हमने क्वेश्चन में देखा है कि जो हमारा कॉपर पाउडर है उसको हम हीट करते हैं तो एक reddish brown surface of copper powder का उसके ऊपर ब्लैक ब्लैक सब्सटेंस हमारा कोटेड हो जाता है। तो ये ब्लैक सब्सटेंस क्या है और ये क्यों उसके ऊपर आ जाता है, उसकी हमने केमिकल इक्वेशन भी लिखनी है इस प्रोसेस की पूरे की, और हम उस ब्लैक कोटिंग को कैसे हटा के उसको फिर से रेडिश ब्राउन कर सकते हैं।
When copper powder is heated oxidation process take place. अब हीटिंग हम मैंने पहले भी कहा है हीटिंग हमारी जो होती है हीटिंग बर्निंग वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होती है, क्योंकि ये कंबशन रिएक्शन है। कंबशन रिएक्शन की मेन जो हमारे पास कंडीशन होती है वो हमारी ये होती है कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही हम कंबशन प्रोसेस को प्रोसीड कर सकते हैं। तो जो हमारा कॉपर पाउडर है उसको अगर हमने हीट किया तो हमारे पास ऑक्सीडेशन प्रोसेस हुई है। तो जो हमारा ब्लैक सब्सटेंस है वो क्या होगा, हमारा कॉपर ऑक्साइड बनेगा। उसकी रिएक्शन के हमारे कॉपर को हमने हीट किया, हीट करने का मतलब उसको हमने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाया तो हमारा जो प्रोडक्ट है वो क्या हुआ, कॉपर ऑक्साइड। इसको हमने बैलेंस कर लिया है। और जो हम कैसे हटा सकते हैं उसको, ये ऑक्सीडेशन प्रोसेस है। ऑक्सीडेशन प्रोसेस को हटाने के लिए मतलब जो ब्लैक कोटिंग थी वो ऑक्सीडेशन प्रोसेस के कारण से आई हुई थी, और अगर हमने इस ब्लैक कोटिंग को हटाना है तो मतलब हमें ऑक्सीडेशन प्रोसेस के ऑपोजिट कोई प्रोसेस करनी होगी। तो हमें क्या करना होगा, हाइड्रोजन गैस को पास करवाना होगा। The black coating on surface be turn reddish brown by passing hydrogen gas over heating heated material. तो हमने हाइड्रोजन गैस को पास करवाना होगा, तो फिर ही हमारा जो है ब्लैक कोटिंग रेडिश ब्राउन में टर्न होगी। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ क्वेश्चन, वो 2018 में आया गया है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पहले भी एग्जाम में पूछा जा चुका है बोर्ड्स के, और 2018 में भी दोबारा पूछा गया था। ये हमारा एनसीईआरटी बुक से ही है। Decomposition reaction requires energy. Decomposition reaction में क्या होता है कि एनर्जी चाहिए होती है, क्योंकि हमने एक कंपाउंड को काफ़ी सारे और कंपाउंड्स में ब्रेक डाउन करना होता है, तो उसके लिए हमें कुछ बाहर से एनर्जी देनी पड़ती है। वो एनर्जी हमारी हीट की फॉर्म में, लाइट की फॉर्म में या फिर इलेक्ट्रिसिटी की फॉर्म में भी हो सकती है। तो हमने तीनों के लिए एक एक रिएक्शन लिखनी है कि एक बार हम हीट दे रहे हैं और डिकम्पोजिशन प्रोसेस हो रही है, एक बार हम लाइट दे रहे हैं, लाइट की फॉर्म में हीट प्रोवाइड कर रहे हैं तो हमारी डिकम्पोजिशन प्रोसेस हो रही है, और एक बार हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं तो हमारी डिकम्पोजिशन प्रोसेस प्रोसीड हो रही है। तो तीनों के लिए हमें एक एक रिएक्शन को लिखना है। तो हम फर्स्ट हमारी रिएक्शन है ड्यू टू हीट। अगर हम हीट देते हैं तो रिएक्शन ये वाली मैंने पिछले क्वेश्चन से उठाई गई है। मैंने आयरन सल्फेट जो है उसको हम हीट करेंगे तो हमारे पास F E two O three, S O two और एस ओ थ्री गैसेस बनेंगी। और अगर हमारे इसको हम थर्मल डिकम्पोजिशन भी कहते हैं क्योंकि इसमें हीट इन्वॉल्व है, तो हीट को हम थर्मल भी कह देते हैं। सेकंड हमारी रिएक्शन है, उन्होंने कहा ड्यू टू लाइट के लिए, ड्यू टू लाइट के लिए लिखने के लिए। तो ड्यू टू लाइट मतलब लाइट हमने फॉल करवानी है। यहाँ पर आप सनलाइट भी लिख सकते हैं। हम ए जी बी आर से, सिल्वर ब्रोमाइड से को हम सनलाइट देंगे, सनलाइट प्रोवाइड करवाएँगे इसको, तो हमारे पास क्या क्या आ जाएगा, सिल्वर और ब्रोमाइड।
थर्ड हमारे पास जो रिएक्शन है वो है इलेक्ट्रिसिटी के कारण, इसको हम इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन भी कह देते हैं और लाइट वाले को हम फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन भी कह देते हैं। फोटो हम यूजली सन के लिए यूज़ करते हैं, सनलाइट के लिए, तो इसको हम फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन भी कह देते हैं। थर्ड हमारी है इलेक्ट्रिसिटी वाली, वाटर को हम इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन करवाएंगे, वाटर को हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाएंगे तो हमारी दो गैसेस इवॉल्व होंगी, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, six question. What is observed when a solution of sodium sulfate is added to a solution of barium chloride? Sodium sulfate को हम बेरियम क्लोराइड के सोल्यूशन में ऐड करवाते हैं, करवा रहे हैं, हमें क्या ऑब्जर्व होगा, क्या ऑब्जर्वेशन हमें मिलेंगी। अगेन ये एक्टिविटी से ही है question. Write equation for the chemical reaction, equation लिखनी है हमने इस प्रोसेस की और टाइप ऑफ द रिएक्शन लिखनी है। तो हमारे पास जो इक्वेशन बनेगी वो ये बनेगी, सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट को हमने बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट, बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं तो हमारे पास क्या मिल रहा है, बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड। ये हमारी डबल डिस्प्लेसमेंट टाइप की रिएक्शन है या फिर प्रेसिपिटेशन टाइप की रिएक्शन भी है ये। तो हम इन चारों के हमने नेम भी लिखने हैं, barium chloride, sodium chloride, sodium sulphate, barium sulphate. तो हमने ऑब्जर्वेशन देखी है जो हमारा when solution of sodium sulphate reacts with solution of barium chloride, जो हमारा reacts with solution of barium chloride, जब सोडियम सल्फेट जो हमारा बेरियम क्लोराइड के साथ, सोडियम सल्फेट बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट हो रहा है तो हमारे पास क्या बन रहा है, वाइट प्रेसिपिटेट, वाइट प्रेसिपिटेट बन रहा है हमारा बेरियम सल्फेट का। ये जो बेरियम सल्फेट है ये एक प्रेसिपिटेट है हमारा, जिसका कलर जो हमारे पास वाइट है, उसके साथ क्या बन रहा है हमारे पास, सोडियम क्लोराइड भी हमारे पास प्रोडक्ट में आ रहा है। तो ये कौन सी टाइप की रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, और इसको हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें हमारा ये barium sulphate as a precipitate भी फॉर्म हो रहा है। So thank you very much for watching my video and please subscribe and share this video to your friends so that everyone got to know about the important questions of chapter number 1, that is chemical reaction and equation. Thank you so much again. Bye.